नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर परिशित दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतों पुछ जानकारी को ले करके जहां बढ़ते हुए डाइबिटीज को कुछी दिनों में कंट्रोल करती हैं ये 5 चीजें डाइबिटीज एक कॉमन सी बिमारी ह गई है आजकल हर उम्र के लोग इससे परिशान रहने लगते हैं कुछ लोग डाइबिटीज को बहुत मामूली और छोटी मोटी बिमारी समझते हैं जबकि ये सिर्फ उन लोगों की गलत फेहमी है क्योंकि अगर देखा जाए तो डाइबिटीज से गंभीर और खतरनाक इसकी चपेट में आ गया तो जीवन भर इसके लिए परहेज करना पड़ता है कुछ लोग डाइबिटीज से बचने के लिए कई प्रयास करते हैं बावजूद इसके उनका डाइबिटीज कम नहीं होता है इसे कंट्रोल करने के लिए नियमित दिन्चरिया और पोशन युक साथ इसके मरीजों की संख्या भी बढ़ती जा रही है इसे नियंत्रित करने के लिए हेल्दी डाइट चार्ट होना बहुत जरूरी है इंसुलीन हार्मोन के स्त्राव में कमी से डाइबिटीज रोग होता है डाइबिटीज आनुवान्शिक या उम्र बढ़ने पर या फिर बढ़ने की संभावना ज्यादा होती है मधुमे के रोगी को आखों एवं किड्नी के रोग सुन्पन आना जैसी समस्याएं हो सकती है आज हम आपको आज हम आपको बढ़ते हुए डाइबिटीज को कंट्रोल में करने के लिए एक परफेक्ट डाइट चार्ट बता रहे हैं इस डाइट चार्ट को फोलो करके आप अपनी इस बिमारी से काफी राहत पा सकते हैं जिहां प्रोटीन का करें सेवन मधुमे के मरीज को प्रोटीन अच्छी मात्रा में एवं उंच गुड़वा तावाला लेना चाहिए इसके लिए दूद, दही, पनीध, स्वयाबीन, इ इसके कारण कमजोरी, अत्यधिक भूख लगना, पसीना आना, नजर से धूंदला या डबल दिखना, हरदय गती, तेज होना, जटके आना एवं गंभिर इस्थिती होने पर कूमा भी हो सकता है, करेला है अमरित के समान, जिहां डाइबिटीज में करेला काफी फायदेमंद होता है, करेले में केरेटिन नामक रसायन होता है, इसलिए यह प्राकृतिक इस्टेरोएड के रूप में इस्तेमाल होता है, जिससे खून में शूगर लेवल नहीं बढ़ पाता है, करेले के 100 मिली लीटर रस में इतना ही पानी मिला कर दिन में तीन भार लेने से लाव होता है डबल टूंड दूद पीएं जिहां डाइबिटीज के मरेज हमेशा डबल टूंड दूद का प्रयोग करें कम कैलोरी युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करें जैसे छिल के वाला भूना हुआ चना परमल अंकुरित अनाज सूप सलाद इत्यादी का ज्यादा सेवन करें दही और छाच का सेवन करने से ग्लुकोज का अस्तर कम होता है और डाइबिटीज नियंतरण में रहता है मेथी दाने का चून मेथी दाना यानि के दरदरा पिसा हुआ ले ले आप एक आधा चमच खाना खाने के 15-20 मिनट पहले लेने से शूगर कंट्रोल में रहती है एव इसके गुणवत्ता बढ़ाने के लिए इसमें स्वयाबीन आप मिला सकते हैं इसके साथ साथ आप शहद का सेवन करें कार्बोहाइडरेट कैलोरी और कई तरह के माइक्रो नियूट्रियंट से भरपूर शहद मधुमे के लिए लाफकारी है शहद मधुमे को कम करने में सहा कारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों